हेलो एवरिवन तो चलो आज हम जा रहे हैं कसोली आपको कसोली का व्यू दिखाते हैं लेट्स को और यह हम पहाड़ों में पहुँच गए हैं जाते हुए रास्ते में हमें मिला एक होटल और जो की बहुत ही अलग था यहां से देखो नीचे जाते हुए स्वेमिंग पूल व इतना ही प्यारा निचर इतना ही सुन्हें लग através बहुत ही मजाया है मैंने बहुत न्यों किया उसके बाद देखो हमें यह मिला जूल आप था देखो यह पो और पानी को शोड देखो कितना ही आ रहा है और यह देखो कितना ब्यूटीफुल नेचर है आप भी यहां ज़रूर जाना बहुत अच्छा है यहां पर चाए और मैगी खाने के बाद हम निकल पड़े यहां से और फिर हम गए कसोली के लिए हम कसोली बाइक से गए थे तो बाइक पे आने का तो यहां अलगी मज़ा है आप इतने अच्छे से नेचर को एक्स्प्लॉर कर पाओगे ना सबसे पहले गई मैं कसोली की मार्किट और वहां से मैंने एक लैम्प खरीदा जो भी आपको आके नज़र आएगा यह मैंने लैम्प खरीदा यहां से और फिर हम ने गाया समूसा बन जो कि बहुत तिस्ट रोती है और यहां कबन इतना famous है कि देखो से कई celebrities आये हैं जिनोंने यहां कबन खाया है यह समूसा बन actually मैं बहुत टेस्ट ही था और यह uncle बनाने वाले फिर उसके बाद गए हम sunset point पर और यह देखो sunset point पर हम पहुँच गए हैं यहां से view देखो आप किता सुन्दर है चारो तरफ पहाड ही पहाड और sunset point है ना beautiful यहां पर फोटोज कराने के बाद हम निकले next point पर जो की था suicide point देखने में यह जीव सा लग रहा है ना बट अच्छा था वहां से भी ऐसा ही view होता है पर चलो फिर उसके बाद हम गई next suicide point पर और यहां से suicide point का रास्ता स्टार्ट होता है यहां से track है दो तू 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 त्री किलो मिटर्स का रास्ता काफी अच्छा है कोई अजीब नहीं है ठीक है चलने में आसानी रहती है और उसके बाद हम पहुँच ही गई suicide point पर यह भी है और आगे थोड़ी ही दूर जाके दूसरा point है यह रहा और यहां भी suicide point की नाम से इसको जन जाता है यहां चारों तरफ खाई ही खाई है यह देखो तो यह हमारा कसोली का व्यू था होफ़ेलिए आप सुभी को पसंदाया होगा थैंक्यू बाबाई